बिहार में पूर्ण शराब बंदी है थमने का नाम ही नहीं ले रहा है इसी करीबे मुझफरपूर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहाँ एक कूरियर कमपनी शराब की डिलिवरी कर रही थी जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने कूरियर कमपनी जो है वो शराब की डिलिवरी कर रही थी पादवाग की टीम गुप्त सूचना के अधार पर छापे मारी की है जहां से बड़ी खेप मिली है शराब की आप खुछ सुनिए क्या कहते न जरार है अधिकारी किसी को आवंटित है अब किनका है नहीं है यह सारी जानकारी लेने के बाद हम उस पर कुछ विशेश के कुछ नहीं देपाइए अभी एक गुडाउन पर हुआ है पांकी और जानकारी कटा की जा रही है जैसे सारी जानकारी मिलेगी हम आपको भी सूचना को लेने की बाता रहे है अभी ऐसा कुछ नहीं हिरासत की बात नहीं बस गवाग जो है ट्रांसपोर्ट कंपनी के या जो लोग आज-पास के थे सुचे तयार की जाएगी ताकि हमने क्या-क्या बड़ा मत किया सारा सुचे तयार करने वाद हम आगे की कारवाई कर रहे है अभी तो काउंटिंग चली रही है मामला मुझफरपूर का है जहां उत्वाद दिभाद की टीम को गुप्त सुचना प्राप्त हुई थी कि मुझफरपूर के नगर थाना छेत्र के जिला परिशद मार्केट में एक कूरियर कंपनी के द्वारा शराब की बड़ी खेप पहुंची है वहीं सुचना के अलोप में उत्वाद दिभाद की टीम ने जिला परिशद मार्केट के एक कूरियर कंपनी के गोदाम पर छाप्यमारी करते हुए भारी मात्रा में विदेशी शराब की खेप को जब्त किया है आपको बता दें कि मामला शरकारी भवन के होने के कारण मद्य निशेद विभाग की टीम ने छापेमारी अस्थल पर मजिस्ट्रेट के तौर पर डीसी एलार पुर्वी विनीत कुमार के समक्ष छापेमारी की सारी प्रकरिया पोरी की वहीं मामले की जानकारी देते हुए मजिस्ट्रेट सर डीसी एलार पुर्वी विनीत कुमार ने बताया कि मद्य निशेद विभाग को गुप्त सूचना प्राप्त हुई थी कि नगर थाना छेत्र के जिला परिशद मार्केट के कोडियर कम्पनी के गोदाम में भारी मात्र में विदेशी शराब की खेप पहुची है